हेलो एवरीवन, I hope आप सब अच्छे होंगे। तो यार आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि how to delete user account in window. तो आपको क्या करना है, अपने स्टार्ट वाले बटन के ऊपर आना है, ठीक है। उसके बाद अपने एडमिन यूजर के ऊपर आएंगे तो यहाँ पे देखिए एक मेरा यहाँ पे यूजर अकाउंट है, ठीक है, जिसका नाम है Technical Society. इसे मुझे डिलीट करना है, तो मैं कैसे डिलीट कर पाऊंगा वो हम देखने वाले हैं। तो इसे आप कैसे डिलीट कर सकते हैं चलिए देखते हैं। तो आपको क्या करना है, अपने स्टार्ट वाले बटन पे फिर से क्लिक करना है, ठीक है। फिर सेटिंग के ऊपर आपको क्लिक करना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है। अकाउंट के ऊपर आने के बाद आपको फैमिली एंड अदर यूजर के ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे Technical Society जो भी आपका यहाँ पे यूजर अकाउंट है उसके ऊपर क्लिक करना है। Then आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा रिमूव का, रिमूव के ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद आपको डिलीट अकाउंट एंड डाटा के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो कभी-कभी आपको ये प्रॉब्लम होगा कि आपको ये डिलीट अकाउंट एंड डाटा वाला ऑप्शन ही नहीं मिलेगा, ठीक है। आपको बोलेगा कि पहले अपने अकाउंट को साइन आउट करके आइए, फिर उसके बाद डिलीट करिए, ठीक है। तो आप तो आपको क्या करना है, फिर से अपने यहाँ पे स्टार्ट वाले पे जाना है, ठीक है। अपने यहाँ पे एडमिन यूजर के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। फिर उसके बाद जो आपका यूजर अकाउंट होगा उसको आपको खोल लेना है। खोलने के बाद जब फिर से सेम काम करेंगे तो उसमें भी आपको साइन आउट वाला ऑप्शन दिखाई देगा, तो वहां से आपको साइन आउट कर लेना है। फिर से अपने एडमिन यूजर से लॉगिन हो जाना है और फिर आके आप डिलीट करेंगे तो उस टाइम पे ये डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ से डिलीट अकाउंट एंड डाटा के ऊपर मैं क्लिक करके इससे क्या कर दूंगा, डिलीट कर दूंगा, ठीक है। तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा, उसके बाद जो आपका अकाउंट है वो डिलीट हो जाएगा। यहाँ पे देखिए मेरा अकाउंट डिलीट हो गया। अब मैं यहाँ पे जाऊंगा, ठीक है, और फिर मैं एचपी पे यहाँ पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे देखिए अब शो नहीं हो रहा, मतलब जो मेरा अकाउंट था वो डिलीट हो गया। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.